गुड मॉनिंग मैं डॉक्टर अवीडल हूँ, सुपर स्पेशलिस गेस्ट्रो सर्जन बंबे ऑस्पिटल इंगर। मैं आपको आज बताने वाला हूँ लेप्रोसकोपिक सर्जरी, लेप्रोसकोपिक सर्जरी की होल सर्जरी। बिसिकली ये एक प्रकार की सर्जरी ही है जिसमें हम पेट को चीरा ना लगाकर छोटे-छोटे छेदों, छोटे-छोटे छिद्र, छोटे-छोटे होल के दौरा कुछ विशेश प्रकार के इंस्ट्रूमेंट से सेम सर्जरी को अंजाम देते हैं. एडवांटेज क्या है? हमको पेट का बहुत बड़ा निशान अवाइड होता है, रीकवरी जली होती है, दर्द कम होता है, ये इस चीज के एडवांटेज हैं, लेपरोस्कोपिक सर्जरी के, तो लेपरोस्कोपिक सर्जरी एक सर्जरी का ही फॉर्म है, सर्जरी करना है, पर प्रकार के इंस्ट्रूमेंट से छोटे-छोटे छेदों से हम इसको ऑपरेट करते हैं जैसे एक्जाम्पल मैं आपको बताऊं गॉल्फ लेडर सर्जूरी अपेंडिक्स सर्जूरी आज से 10 साल, 20 साल, 25 साल पहले ओपन तरीके से होती थी आज के जमाने में अपेंडिक्सी सर्जूरी, गॉल्फ लेडर की सर्जूरी बहुत ही ईजी ली तरीके से लेप्रोस्कोपिक तरीके से हम इसको अंजाम दे सकते हैं, कर सकते हैं दे केर सर्जूरी कंसेट, 24 गंटे के अंदर पेशेंट एडमिट होता है, डिश्टार चला जाता है, रीकवरी बहुत अच्छी होती है, पैन बहुत कम होता है तरीके से कर सकते हैं, तो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी एक प्रकार का एडवांजमेंट है, अभी इसी का बहुत और एडवांस वर्जन है, रोबोटिक सर्जरी, तो लोग इसमें से मुझे आके पुस्ते हैं, रोबोटिक सर्जरी में रोबोट सर्जरी करेगा क्या, तो रो परीज के पेशेंट्स में लाइक लेपरोस्कोपिक की चोटे-चोटे चेतों से ऑपरेशन करता है तो यह बहुत एडवांस तरीका है पर लेपरोस्कोपिक सर्जरी बहुत ही सेफ है बहुत ही सक्रात्मक है बहुत ही सही तरीके से इसको यूज किया जा रहा है और पेशेंट झाल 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 झाल